आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज नेटवर्क में हूं आपके साथ शीबा शेख। तो आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। आइए नजर डालते हैं हेडलाइंस की ओर। पत्थलगांव में नाबालिग से गैंगरेप, 5 युवकों ने बच्ची को बंधक बनाकर दिया घटना को अंजाम। पोक में पाकिस्तान के खिलाफ जबरदस्त गुस्सा। खीरी में अटल चौक पर झंडा फहराने को लेकर हंगामा, कई थानों की फोर्स मुस्तैद। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। पत्थलगांव में नाबालिग से गैंगरेप, 5 युवकों ने बच्ची को बंधक बनाकर घटना को अंजाम दिया। पत्थलगांव के बीरी मंडेगा गांव में 5 बदमाशों ने नाबालिग बच्ची को जबरदस्त उठाकर गैंगरेप करने का शर्मनाक मामले को अंजाम दिया। इस मामले की सूचना मिलते ही पुलिस की टीम सभी पांचों बदमाशों को हिरासत में ले लिया। मामले की जानकारी देते हुए पत्थलगांव एसडीओपी हरीश पाटिल ने बताया कि बगबहार थाना क्षेत्र का बीरी मंडेगा गांव में बदमाशों ने योजना बनाकर एक नाबालिग बच्ची का अपहरण किया। इसके बाद बदमाशों ने बच्ची के हाथ पैर पकड़कर दुष्कर्म की शर्मनाक घटना को अंजाम दिया। इस मामले में पीड़िता के परिजनों द्वारा सूचना मिलते ही बदमाशों को हिरासत में ले लिया गया। बगबहार थाना में पुलिस ने सभी बदमाशों के विरुद्ध अपहरण, सामूहिक दुष्कर्म और पॉक्सो एक्ट के तहत मामला दर्ज कर लिया है। आइए बढ़ते अगली खबर की ओर। पोक में पाकिस्तान के खिलाफ जबरदस्त गुस्सा। पोक में पाकिस्तान सरकार के खिलाफ लोगों में जबरदस्त गुस्सा है। बल्तिस्तान के लोगों ने जमकर विरोध प्रदर्शन किया और पाकिस्तान के खिलाफ नारे लगाए, जिसका वीडियो सामने आया है। आजकल गिलगित बल्तिस्तान के प्रांतीय मुख्यालय पर हर दिन लोग पहुंचकर हंगामा कर रहे हैं। पोक के लोगों का कहना है कि पाकिस्तान उनके खिलाफ अत्याचार कर रहा है। वहीं पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर के लोगों का मानना है कि भारत सरकार कश्मीर में तेजी से विकास कर रही है। गिलगित बल्तिस्तान की हालात पाकिस्तान सरकार की वजह से खराब है। आइए बढ़ते अगली खबर की ओर। गिरी में अटल चौक पर झंडा फहराने को लेकर हंगामा, कई थानों में फोर्स मुस्तैद। खीमपुर ईसानगर में बनने से पहले ही अटल चौक पर विवाद बढ़ता जा रहा है। गणतंत्र दिवस के मौके पर भाजपा नेता के भगवा फहराने के ऐलान के बाद प्रशासन और पुलिस ने सक्रियता बढ़ा दी। किसी भी तरह के बदलाव को रोकने के लिए ईसानगर पडुआ थानों की पुलिस के साथ फरार ब्रिगेड तैनात कर दी गई। अटल चौक और इलाके जोड़ने वाली सभी सड़कों पर पेट्रोलियम बढ़ाकर पुलिस ने निगरानी शुरू कर दी। बाद में कई घटनाओं की वर्ती के बाद दोनों पक्षों के पांच-पांच लोगों ने एसडीएम और सीओ की मौजूदगी में तिरंगा फहराया। ईसानगर में 21 जनवरी की शाम अटल चौक पर भगवा ध्वज लगाने के बाद से लगातार विवाद का माहौल बना हुआ था। अब आप हमारे चैनल को मोबाइल ऐप पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS news TV app download करें। आप इसे Insta, high quick, Twitter, Facebook कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, आप इसे लाइव भी देख सकते हैं W W W dot M N S news T V dot com पर। अब वक्त हो चला है दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटते ही देखते रहिए देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। बने रहिए हमारे साथ MNS NEWS TV पर। नमस्कार।
ये है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज।